हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Chromatech YouTube channel. And इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे लेटेस्ट Xiaomi.eu के अपडेट के बारे में, जो कि Redmi K20 Pro के अंदर मैंने इंस्टॉल कर रखा है। अब यहाँ पे जो है ना स्पेशल इस वीडियो के अंदर वो है, इसके अंदर मैंने Custom Kernel डाला है जिसके साथ जो परफॉर्मेंस है ना Redmi K20 Pro की वो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो जाएगी। एंड आपको मोस्टली काफ़ी जल्दी एक वीडियो और मिल जाएगा सेम इस बिल्ड के ऊपर, जिसके अंदर मैं यहाँ पे जो है 72 हर्ट्ज मोड ट्राई करने वाला हूँ इस MIUI के अपडेट के अंदर। तो उस वीडियो का वेट कर सकते हो। चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो पसंद आती है डेफिनेटली एक लाइक जरूर से कर सकते हो। सबसे पहले चलते हैं इस लेटेस्ट अपडेट के ऊपर। सो मैं डायरेक्टली आपको ले चलता हूं अपडेटर के अंदर। सो Xiaomi के भैया अलग ही नशे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो MIUI 12.6 यहाँ पे देखने को मिलता है। इवन जो मैंने MIUI China beta ROM यहाँ पे ट्राई की थी ना, वहाँ पे भी सेम जो बिल्ड नंबर होगा ना, यहाँ पे आप देखोगे ना 21.5.12 ये वाला वीकली अपडेट या फिर इससे पहले वाला थोड़ा आप देख सकते हो ना, तो वहाँ पे भी MIUI 12.5 ही देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे जो आप चीज़ देखोगे ना ये है MIUI 12.6। अब पता नहीं ये 12.6 का अपडेट है या फिर 12.5 का, सो इसका मेरे को नहीं पता। अब बात करेंगे व्हाट्स न्यू की। तो व्हाट्स न्यू के अंदर क्या आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। बट देखोगे ना तो ये जो चीज़ें हैं वो डिवाइस टू डिवाइस वेरी करती हैं। लाइक ये जो बग्स आपको मिलती है ना, फिक्सेस मिलते हैं जो इनको फिक्स किया जाता है प्रीवियस अपडेट के अंदर से, तो वो चीज़ें ना डिवाइस स्पेसिफिक होती है। लाइक ये Redmi K20 Pro के ऊपर जो है आपको बग फेस करनी पड़ भी सकती है या फिर नहीं भी, तो उसके बारे में यहाँ पे कुछ भी मेंशनड नहीं होता। तो ये चीज़ आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर देखोगे न्यू आपको कैलेंडर देखने को मिलेगा जो कि आपको मिलता है ग्लोबल रोम से। एंड न्यू आपको एक TWRP रोम मिल जाती है। TWRP recovery है ना जो वो अपडेट हो जाएगी जब Redmi K40 के अंदर या फिर Poco F3 के अंदर इसको जो है यहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा। सो वहाँ पे TWRP recovery आपको मिल जाएगी। बाकी ऑप्टिमाइजेशन है और कुछ भी यहाँ पे आपको नहीं मिलता। सो ये है overall change log of this Xiaomi.eu latest update का। अब बात करेंगे सेटिंग के अंदर चलते हैं सीधा, आपको मैं दिखाता हूं इसका अबाउट फोन सेक्शन। सो यहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता है MIUI 12.6 के ऊपर। पता नहीं ये 12.6 है या फिर 12.5 by Xiaomi.eu 21.5.12 या फिर 13 का। सो ये बीटा अपडेट है एंड इसके अंदर आपको डेफिनेटली बग्स देखने को मिलेंगे। अब ये वाला जो मैंने यहाँ पे Custom Kernel डाला है ना, इससे जो स्पीड है वो 2.9 गीगाहर्ट्ज़ हो चुकी है इस Redmi K20 Pro की, जो कि यहाँ पे आपको जो अगर आप इंस्टॉल करोगे ना इस रोम के तो आपको जो स्टॉक मिलेगी वो 2.84 समथिंग मिलेगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो 2.9 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर ये हो चुका है। एंड Redmi K20 Pro यहाँ पे डिवाइस मॉडल मिलता है। ANDROID 11 आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा। अब जितने भी MIUI के अपडेट्स आएंगे वो आपको ANDROID 11 के अंदर मिलेंगे। सो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर बात करें एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल की, वो आपका मई का अपडेटेड मिल जाता है। एंड जो Custom Kernel मैंने डाला है वो है मरीसा कर्नल, जो कि मैंने ROG के अंदर आपको बोला था कि ये वाला जो कर्नल है ना वो है मर्सिया कर्नल, बट मैंने इसको पढ़ने में थोड़ा ना मिस्टेक हो गया, तो यहाँ पे है मरीसा कर्नल। सो ये वाला सेम कर्नल मैंने डाला है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। एंड इंस्टॉलेशन वाली वीडियो भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। अब बात करेंगे कुछ और चीज़ों की, तो सब कुछ आपको सेम मिलेगा, कहीं भी आप चले जाओ आपको कुछ भी यहाँ पे डिफरेंट नहीं देखने को मिलता या फिर न्यू नहीं देखने को मिलेगा। सब कुछ आपको सेम चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। प्रीवियस अपडेट से ये वाला वॉल्यूम स्लाइडर मिल जाता है और ये कुछ इस तरीके से वर्किंग है। बाकी अगर बात करें ना सबसे पहले ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड की, वो आप देख सकते हो, वो आपको अच्छी मिल जाती है। ये आप चीज़ ध्यान रखना है कि ये वाली जो ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड है ना, ये एक कस्टम कर्नल के साथ आपको मिल रही है। एंड स्टॉक के ऊपर थोड़ी सी आपको जो है ऑप्टिमाइजेशन की कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि MIUI के अंदर आपको काफ़ी सारे बग्स देखने को मिल जाते हैं, बट यहाँ पे कस्टम कर्नल आप जैसे डालोगे ना सो ऑप्टिमाइजेशन आपको काफ़ी तगड़ी देखने को मिल जाएगी। अब अगर आपका डिवाइस यहाँ पे डिफरेंट है ना, या फिर आप पोको एक्स टू वगैरह या फिर कोई और डिवाइस यूज़ कर रहे हो, तो उसके अंदर आप कस्टम कर्नल फ्लैश कर सकते हो। और कस्टम कर्नल फ्लैश करने के बाद आपका जो MIUI का एक्सपीरियंस है ना वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। अगर आपको MIUI चाहिए सो डेफिनेटली इस चीज़ को आप ट्राई कर सकते हो, आपको मैं दिखा देता हूँ। एंड जो यहाँ पे रैम मैनेजमेंट है ना वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। एनिमेशंस काफ़ी स्मूथ हैं, मेरे को कोई भी यहाँ पे कस्टम कर्नल डालने के बाद इशू फेस नहीं करना पड़ा। सो डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे जो है ना MIUI का एक्सपीरियंस थोड़ा इन्हेंस करना चाहते हो तो कस्टम कर्नल डालो, काफ़ी मज़ा आपको आने वाला है। Then 48 megapixel vlog mode यहाँ पे कैमराज के अंदर आपको वर्किंग मिल जाता है। एंड रैम मैनेजमेंट आप यहाँ पे देख सकते हो, कुछ इस तरीके से आपको रैम मैनेजमेंट देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छा है। एंड मेरे को कोई भी यहाँ पे इशू नहीं आया रैम मैनेजमेंट के रिलेटेड, सो काफ़ी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन आपको मिल जाएगी। बट ये वाली ऑप्टिमाइजेशन कस्टम कर्नल की वजह से आपको मिलेगी। एंड जो परफॉर्मेंस है ना वो भी थोड़ी बूस्टेड मिलेगी। फ्री रैम के अंदर मैंने जब लास्ट चेक किया था तो 3.5 GB available show करता है, बट ये वाला भी यहाँ पे स्कैम आपको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने इसके ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो डाली थी कि ये जो आपका रैम मैनेजमेंट है ना ये यहाँ पे फेक रहता है, तो इसका वीडियो यहाँ पे ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो। ये वाला अपडेटेड आपको ऐप वॉल्ट मिल जाएगा और सभी चीज़ें सेम देखने को मिलेंगी। डिवाइस के सर्टिफिकेशन की बात करेंगे ना तो आपका जो डिवाइस है वो यहाँ पे सर्टिफाइड है एंड विदाउट रूट आप बैंकिंग ऐप्स यूज़ कर सकते हो। सेफ्टी नेट विदाउट रूट आपका पास रहने वाला है। अगर आप मैजिस्क फ्लैश करना चाहते हो लेटेस्ट 23 आप इंस्टॉल कर सकते हो एंड इसके ऊपर भी वीडियो मैंने डाली है, बट इसके अंदर टेस्टेशन फेल आ जाएगा, सो इसको आपको मैन्युअली ही फिक्स करना होगा। एंड बात करें डी आर एम इन्फो की, तो यहाँ पे जो है ना आपको मिल जाता है वाइड वाइन एल वन, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो ये सभी फीचर्स आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग मिल जाएंगे। इवन अगर आप जी कैम ट्राई करना चाहते हो तो ये वाला आप ट्राई कर सकते हो, 7.2, 8.1 वगैरह, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो।
इवन स्लो मोशन वीडियोस भी आप वन बाई एट एक्स तक यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हो। ओके गाइज, अब यहाँ पे बात करेंगे परफॉर्मेंस की, बट सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता देता हूँ, वो है यहाँ पे जो कस्टम कर्नल मैंने डाला है ना, मरीसा कर्नल, उसके अंदर आपको एक ना थोड़ा सा स्लो चार्जिंग का इशू आ सकता है। तो उसके लिए आप एक मैजिस्क मॉड्यूल आपको मैं देने वाला हूँ डिस्क्रिप्शन के अंदर, उसको आप सिंपली यहाँ पे जो है फ्लैश कर देना। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। मैजिस्क के अंदर सिंपली फ्लैश करना है, सिर्फ रूटेड यूजर्स ही यहाँ पे फ्लैश कर सकते हो। एंड ये वाला जो कर्नल है वो भी आप रूटेड कंडीशन के अंदर ही फ्लैश कर सकते हो, विदाउट रूट ये आपका बूट नहीं करेगा एंड एरर भी आपको आ सकती है। तो ये चीज़ रही हमारे फास्ट चार्जिंग के रिलेटेड। अब बात करेंगे परफॉर्मेंस। एंड ये वाली जो रोम है ना, मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पे कस्टम कर्नल डाला है। सो आप अगर परफॉर्मेंस देखोगे ना, फाइव लाख फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास आपको स्कोर मिलता है, जो कि I think काफ़ी ज़्यादा है। और ये फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा स्कोर अचीव किया है Redmi K20 Pro के ऊपर। जो आपको एक्चुअल स्कोर मिलेगा स्टॉक कर्नल के ऊपर वो थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है। अब गीक बेंच 5 के ऊपर आते हैं, यहाँ पे जो स्कोर आपको मिलता है ना वो भी आपको चेक करवा देता हूँ। 763 का आपको सिंगल कोर एंड 2471 का आपको मिलता है मल्टी कोर के ऊपर। सो ये आपको ओवरऑल जो है ना यहाँ पे स्कोर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। अब चलते हैं पबजी के अंदर एंड आपको मैं गेम प्ले शेयर करता हूँ एंड अपने ओपिनियंस बताता हूँ कैसा आपको गेम प्ले यहाँ पे देखने को मिलेगा। चलो गाइज, अब यहाँ पे जो है ना पबजी गेम प्ले की बात करेंगे। ये वाला लेटेस्ट अपडेट मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है पबजी का। एंड यहाँ पे अगर आप ना ग्राफिक्स देखोगे तो काफ़ी स्मूथ आपको देखने को मिलेंगे। एंड ये सब कमाल है कस्टम कर्नल का। हालांकि यहाँ पे जो स्टॉक सेटिंग्स मिलती है ना वो आपको एक्सट्रीम तक मिल जाती है, क्योंकि भैया जो प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है। बट यहाँ पे आप देखोगे ना ये कस्टम कर्नल का यहाँ पे जो है कमाल है, जो आपको काफ़ी स्मूथ गेम प्ले देखने को मिलेगा। एंड जितना मैंने यहाँ पे गेमिंग किया है ना, मेरे को काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस मिला। डेफिनेटली अगर आप एक गेमर हो, MIUI की रोम चाहिए, डेफिनेटली इस रोम को आप कंसीडर कर सकते हो with custom kernel. So custom kernel flash करना मस्ट है, उसी के बाद आपको यहाँ पे जो है काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा। एंड मेरे को कोई ऐसे लैग या फिर कोई टच इशू या फिर यहाँ पे हीटिंग इशू नहीं फेस करना पड़ा। अगर आप यहाँ पे कस्टम कर्नल डालते हो तो ये सब चीज़ें आपको नहीं फेस करनी पड़ेंगी। एंड इवन मैंने चार्जिंग के अंदर भी यहाँ पे कोई ऐसा इशू नहीं फेस किया। तो इस तरीके से आप यहाँ पे गेम प्ले वगैरह देख सकते हो, काफ़ी स्मूथ आपको देखने को मिलेगा। चलो गाइज, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।